नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल JDComputer में। दोस्तों आज की typing speed है 40 शब्द प्रति मिनट की गति से। टाइपिंग शुरू होगी 5 सेकंड बाद।
तो इसी का दूसरा पार्ट है, पिछले वाले वीडियो का दूसरा पार्ट है, तो थोड़ा सा ध्यान रखें। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको, सारे वर्ड वही रहेंगे आपके। ओके स्टार्ट। इस विचारणीय प्रश्न के संबंध में फरियादी विट्ठलदास माहेश्वरी ने अपने न्यायालयीन अभिसाक्ष्य में बताया है कि घटना वर्ष 2006 नंदवाना स्थित उसके मकान जिसमें वह निवास नहीं करता है कि दिन के समय की है। फुल स्टॉप। विवादित मकान के सामने उसका दूसरा मकान है जिसमें वह निवास करता है। फुल स्टॉप। घटना दिनांक को उसने अपने निवास करने वाले मकान की छत से देखा कि विवादित छत पर मकान बनाने का सामान जैसे ईंटें, कोमा, टंकी, कोमा, गट्टी आदि पड़े हुए हैं, कोमा। अभियुक्त राजेंद्र सोनी ने जिसका मकान उसके मकान की विवादित छत से लगा हुआ है, कोमा, दीवार को तोड़कर दरवाजा व रोशनदान लगाकर उसकी छत पर कब्जा कर लिया है। फुल स्टॉप। उसने भैरव सिंह तथा भंवरलाल को ऊपर ले जाकर उक्त सामान को दिखाया तथा राजेंद्र सोनी से भी इस संबंध में बात की तो उसने अपना सामान हटाने से मना कर दिया। फुल स्टॉप। तत्पश्चात उसने दिनांक इकतीस सात छः को थाना कोतवाली में की लिखित शिकायत की, जिसके ए से ए भाग पर उसके हस्ताक्षर हैं। फुल स्टॉप। पैरा लेंगे। इसी साक्षी ने अपने प्रति परीक्षण की कंडिका क्रमांक चार में बताया है कि विवादित मकान का नंबर आज उसे ध्यान नहीं है, कॉमा क्योंकि उसके बहुत से मकान हैं। फुल स्टॉप। जिस समय उसने थाने में लिखित शिकायत की थी उस समय भी उसे मकान का नंबर ध्यान नहीं था। फुल स्टॉप। साक्षी की उपरोक्त साक्ष्य विश्वसनीय प्रतीत नहीं होती है, कॉमा क्योंकि यह स्वाभाविक नहीं है कि जिस मकान के संबंध में कोई विवाद हो और जिसके आसपास वह निवास करता हो, वहाँ के मकानों के नंबर ध्यान न हो। फुल स्टॉप। पैरा लेंगे। इसी साक्षी ने अपनी मुख्य परीक्षण की कंडिका क्रमांक दो में बताया है कि विवादित छत पर जाने का रास्ता उसके मकान से नहीं है। फुल स्टॉप। भैरव सिंह गोस्वामी ने भी अपनी प्रति परीक्षण की कंडिका क्रमांक चार में बचाव पक्ष के इस सुझाव को स्वीकार किया है कि विट्ठल दास के मकान से छत पर आने जाने का कोई रास्ता नहीं है, कॉमा केवल राजेंद्र सोनी के मकान से छत पर आने जाने का रास्ता है। फुल स्टॉप। उपरोक्त साक्षियों की साक्ष्य से भी विवादित छत पर फरियादी विट्ठल दास का आधिपत्य होना संदिग्ध हो जाता है, क्योंकि एक तरफ तो फरियादी विट्ठल दास यह कथन करता है कि विवादित छत उसके स्वामित्व व आधिपत्य की है, कॉमा दूसरी तरफ यह कथन करता है कि उसके मकान से विवादित छत पर जाने का कोई रास्ता नहीं है। फुल स्टॉप। सामान्य परिस्थितियों में छत पर जाने का रास्ता मकान से होकर ही जाता है, कॉमा यदि अन्य कोई रास्ता होता तो अभियोजन को इस संबंध में साक्ष्य देनी चाहिए थी, कॉमा जो कि प्रश्नगत प्रकरण में अभियोजन द्वारा अभिलेख पर उपलब्ध नहीं कराई गई है। Full stop stop.